यस हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? होपफुली घर पर है, बढ़िया है और सुरक्षित है। So I am back again with full power guys, how are you all doing? कैसे हाल चाल? सब बढ़िया, मजे में, एक नंबर है क्या? मैं अनुराग द्विवेदी स्वागत करता हूं आपका हमारे इस भैया वन शॉट के अंदर। ठीक है, बहुत सारे बच्चे परेशान हैं कि सर चैप्टर टू इतना बड़ा है कि सर खत्म ही नहीं होता, सर क्या क्या याद करें, सर सोल प्रोप्राइटरशिप के फीचर हैं, एडवांटेज है, डिसएडवांटेज है, partnership के feature, advantage, disadvantage, types of partner, types of partnership, partnership deed, registration of a partners, ठीक है जी। उसके बाद अगर देखा जाए तो sir cooperative society, features, merits, demerits, types of cooperative society, joint Hindu family business, features, merits, demerits, sir उसके सिस्टम है, ठीक है। उसके बाद कोऑपरेट जॉइंट स्टॉक कंपनी आ गया हमारा, जॉइंट स्टॉक कंपनी इतना बड़ा टॉपिक है सर, मैरिट्स, डीमेरिट्स, फीचर्स, ठीक है, डिफरेंस, उसके बाद सब में डिफरेंस, इतना बड़ा चैप्टर सर। सर बोलते बोलते आपको थक गया, देखो मैं भी थक गया गाइस, ठीक है, तो इसमें आपकी गलती नहीं है, वाकई में ये बड़ा चैप्टर है। लेकिन लेकिन ये वीडियो अगर आप सेव कर लें और ये वीडियो अगर आप इसको जरूर देखें एंड तक, तो भैया आपकी दिक्कत दूर हो जाएगी। इतना बड़ा चैप्टर मात्र एक सवा घंटे में हमेशा हमेशा के लिए खत्म कर दूंगा गाइस, ठीक है। ओके, तो शुरू करें, शुरू करें गाइस, चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। सो चैप्टर का नाम क्या है भाई? चैप्टर का नाम है फॉर्म्स ऑफ Business Organization, ठीक है जी। फॉर्म्स ऑफ Business Organization, इस चैप्टर के अंदर हम लोग ये पढ़ते हैं कि बिजनेस कैसे कैसे किया जा सकता है। सर चैप्टर वन में हमने बिजनेस के बारे में पढ़ा था, आपको याद होगा, हमने टाइप्स ऑफ बिजनेस एक्टिविटीज के बारे में पढ़ा, बिजनेस रिस्क के बारे में पढ़ा, प्रॉफिट के बारे में पढ़ा। अब हम लोग आ गए इस चैप्टर नंबर टू के अंदर, और चैप्टर नंबर टू में हमें क्या पढ़ना है इसकी बिजनेस आखिर कितने तरीके से किए जा सकते हैं, ठीक है। चलिए, so forms of business organization, there are in total guys five forms, total पांच फॉर्म्स होते हैं बाल को बिजनेस करने के, ठीक है। The first one is sole proprietorship, the second one is guys Hindu undivided family business, जिसको गाइस हम लोग और क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं हम लोग joint Hindu family business, joint Hindu family business भी इसको कहा जाता है, ठीक है जी। उसके बाद गाइस partnership है, कोऑपरेटिव सोसाइटी है और जॉइंट स्टॉक कंपनी है। सो इन टोटल गाइस, क्या बात है भाई, क्या ही बात है। तो गाइस मैंने क्या बोला था, in total there are five forms of business organization. Business करने के बाद को टोटल पांच फॉर्म्स होते हैं, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं गाइस द फर्स्ट वन, ठीक है, and the first one is sole proprietorship. पहला क्या है गाइस, सोल प्रोप्राइटरशिप से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। शुरू करें गाइस सोल प्रोप्राइटरशिप। चलिए, तो नाम से आइडिया लगेगा बाल को, सोल का मतलब होता है सिंगल या ओनली, सोल का मतलब क्या होता है या तो सिंगल होता है या फिर ओनली होता है, और प्रोप्राइटर का मतलब ओनर होता है। तो सोल प्रोप्राइटरशिप एक ऐसा बिजनेस है बालको जिसमें सिंगल ओनर होगा, ओनली एक ही ओनर होगा गाइस, ठीक है। नाम से आइडिया लग रहा है, as the name suggest, sole single owner, single, uh, जो है ओनली ओनर। तो sole proprietorship is that form of business in which there is single ownership, ठीक है। ओके, मैं डिफाइन करता हूं गाइस आप लोगों के लिए। चलिए, so sole proprietorship, sole proprietorship is that form of business, is that form of business in which there is only, in which there is only one owner, bracket में सिंगल ओनर, ठीक है जी। ओके डन बालको, क्लियर है। तो सोल प्रोप्राइटरशिप एक ऐसा बिजनेस होता है बालको जहां पर क्या होती है, सिंगल ओनरशिप होता है, एक ही बंदा ओनर होता है। That business is known as sole proprietorship guys, ठीक है। उसके बाद बालको तीन मैजिकल वर्ड्स हमें ध्यान रखने हैं। I love you की बात नहीं कर रहा हूं मैं, मैं किसी और तीन मैजिकल वर्ड्स की बात कर रहा हूं गाइस। वो तीन मैजिकल वर्ड्स क्या क्या हैं? Owned, managed and controlled. Owned, managed and controlled, ठीक है। तो सोल प्रोप्राइटरशिप एक ऐसा बिजनेस है बालको which is owned, managed and controlled by the single owner, ठीक है जी। ओके, सारा प्रॉफिट उसी की जेब में जाएगा, सारा लॉस भी वही झेलेगा, यस नो। तो sole proprietorship is that form of business which is owned, managed and controlled by the single owner, the single individual, ठीक है जी, who will receive all the profit and who will bear all the losses, guys, ठीक है। ओके, तो ये डेफिनेशन हो गई। और बालको, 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 आपको पता है कि मैं कमेंट वाले होमवर्क आपको देता हूं, तो जो बच्चे वीडियो देख रहे हैं मुझे कमेंट में दो या दो एग्जांपल देने हैं सोल प्रोप्राइटरशिप के, ठीक है। दो एग्जांपल बालको सोल प्रोप्राइटरशिप के आपको देने हैं, ठीक है। चलिए सो आगे बढ़ते हैं भाई। तो sole proprietor is the one who is the only owner of a business guys, ये बात हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, यस नो sir, he is the only owner of a business. Business का भैया जब एक ही ओनर होगा, that business will be known as sole proprietorship. आगे बढ़ते हैं। Sole proprietorship refers to a form of business organization which is owned, managed and, देखो ये लिखा, which is owned, managed and controlled by the individual who is the recipient of all profit and bearer of all risk or losses. तो सारा प्रॉफिट भी उसका, सारा रिस्क और लॉस भी वही झेलेगा।
चलिए आगे बढ़ते हैं सर, फीचर्स की तरफ मूव करते हैं सर। पहला हो गया बालको फॉर्मेशन एंड क्लोजर, तो easy formation easy closure. Sir why easy formation, why easy closure? क्योंकि देखो सोल प्रोप्राइटरशिप के लिए कोई अलग से कानून तो है नहीं, ठीक है जी, कोई कानून नहीं है, कोई लीगल फॉर्मेलिटीज ज्यादा नहीं करनी है, कोई डॉक्यूमेंटेशन, कोई कागजी कार्रवाई नहीं करनी है, इसीलिए क्या है इस फॉर्मेशन बिजनेस खोलना भी आसान है और बिजनेस बंद करना भी आसान है, ठीक है। नेक्स्ट वन लाइबिलिटी, तो लाइबिलिटी जो होगी मेरे भाई वो क्या होगी, अनलिमिटेड होगी। सर अनलिमिटेड का मतलब क्या होता है? अनलिमिटेड मतलब होता है personal property can be acquired, personal property can be acquired. मैं सिंपल करके बाल को लिखवा रहा हूं, ये भी ध्यान रखना, ठीक है जी। और सिंपल करके मेरी लैंग्वेज में लिखा जाता है ना जो, उसको बोलते हैं हम एडीडी। क्या बोलते हैं गाइस? एडीडी, अनुराग द्विवेदी डेफिनेशन, ठीक है। तो भैया एडीडी भी आपको हैंड टू हैंड मिल रहा है। तो लाइबिलिटी क्या है गाइस? लाइबिलिटी जो होती है सोल प्रोप्राइटरशिप के केस में वो होती है अनलिमिटेड। सर पहले लाइबिलिटी क्या होती है ये तो बताओ। देखो लाइबिलिटी मतलब जो मेरा नहीं है लेकिन मेरे पास है, ठीक है जी, जो मेरा नहीं है लेकिन मेरे पास है वो लाइबिलिटी है। अब जैसे मान लीजिए मैंने बैंक से पांच लाख रुपए ले लिए, तो क्या वो पांच लाख रुपए मेरे हैं? नहीं सर, लेकिन किसके पास है? मेरे पास है, तो वो क्या है? वो मेरी लाइबिलिटी है। ओनर्स का प्रॉफिट कंपनी में होना ये भी लाइबिलिटी है सर, क्योंकि वो प्रॉफिट हमारा नहीं है, ओनर्स का है, लेकिन हमारे पास तो वो लाइबिलिटी हो गया, ठीक है। अब जैसे बालको आप लोगों का दिल मेरे पास है, यस सर नो, है ना। अब आपका दिल मेरे पास है, मतलब वो दिल मेरा है क्या? नहीं नहीं, वो दिल तो आपका है, लेकिन है किसके पास? मेरे पास है। तो मेरी लाइबिलिटी है कि मैं आपका दिल संभाल के रखूं, आपके दिल को टूटने ना दूं, है ना, है ना। Yes no. So what is that, what is that guys? That is liability. उसे क्या बोलते हैं बालको? उसे बोलते हैं लाइबिलिटी, ठीक है जी। ओके गाइस डन। चलिए, तो लाइबिलिटी का मतलब क्या होता है बालको? लाइबिलिटी का मतलब होता है दो तरह की लाइबिलिटी होती है, एक होती है अनलिमिटेड, एक होती है लिमिटेड। अनलिमिटेड में पर्सनल प्रॉपर्टी तक बिक जाती है गाइस, और लिमिटेड में जितना दुकान में पैसा लगा हुआ होता है, जितना कैपिटल इन्वेस्ट होता है बिजनेस में, बस वही दाव पर होता है, और अनलिमिटेड में पर्सनल प्रॉपर्टी भी दाव पर होती है गाइस, ठीक है। इस बात को ध्यान रखिएगा। और सोल प्रोप्राइटरशिप के केस में अनलिमिटेड लाइबिलिटी होती है, मतलब पर्सनल प्रॉपर्टी भी दाव पर है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। ये समझाने की जरूरत तो मुझे लगता नहीं कि है कि sir sole risk bearer and profit recipient, सारा रिस्क भी उसी का है, सारा प्रॉफिट भी उसी इंसान का है बालको। आगे बढ़ते हैं। कंट्रोल, कंट्रोल सारा उसी के हाथ में होगा। कंट्रोल का मतलब बालको डिसीजन मेकिंग बोलते हैं। कंट्रोल मतलब guys decision making power, decision making power guys will be is in the hands of of sole proprietor, ठीक है। तो सारी के सारी डिसीजन मेकिंग पावर और जो कंट्रोल है वो होगा किसके पास?
सोल प्रोपराइटर के पास गाइस, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नो सेपरेट एंटिटी का इस बिजनेस और बिजनेसमैन दोनों अलग नहीं होते। इस केस में सोल प्रोप्राइटरशिप के केस में बिजनेस और बिजनेसमैन दोनों सेम है, दे आर नॉट सेपरेटेड, ध्यान रखिएगा इस बात को भी। आगे बढ़ते हैं सर, एडवांटेज की तरफ मूव करते हैं। फायदे क्या क्या है? पहला guys quick decision making. The first one is guys quick decision making. Why? अकेला बंदा हूं, जब मर्जी जो डिसीजन लेना चाहूं ले सकता हूं, quick decision making. Next one confidentiality of information, जिसको बाल को हम लोग सीक्रेसी भी कह सकते हैं कि अब अकेला बंदा है तो वो अपने इंफॉर्मेशन को अपने पास रखना चाहे तो रख सकता है, सीक्रेसी मेंटेन करना चाहे कर सकता है। सीक्रेसी मतलब सीक्रेट, कुछ छुपाना चाहे छुपा सकता है, ठीक है जी। Okay, next one direct incentive, मतलब भाई जो भी बेनिफिट मिलेगा, इंसेंटिव का मतलब मानते हैं बाल को बेनिफिट, तो जो भी बेनिफिट है डायरेक्ट बेनिफिट है सर। मतलब, मतलब ये जैसे मान लो आप हार्ड वर्क अगर ज्यादा करते हैं, अगर आप ज्यादा हार्ड वर्क करेंगे तो आपको ज्यादा प्रॉफिट होगा, ज्यादा बेनिफिट होगा, यस सर। अच्छा, अगर आप हार्ड वर्क कम करते हैं तो आपको प्रॉफिट भी कम होगा, बिल्कुल सही बात है सर। अगर आप हार्ड वर्क नहीं करते हैं तो आपको प्रॉफिट भी नहीं होगा। देखो जो भी हो रहा है डायरेक्ट हो रहा है, ज्यादा हार्ड वर्क ज्यादा प्रॉफिट, कम हार्ड वर्क कम profit, no hard work no profit. So there is a direct relationship between the hard work and the benefit, ठीक है, इसी को बोलते हैं डायरेक्ट इंसेंटिव है guys. Next point is sense of accomplishment. ये जो भी किया गाइस मैंने अपने दम पे किया, there is no one who can claim that आज तेरी सफलता के पीछे मेरे हाथ है, नहीं, मेरी सफलता के पीछे सिर्फ और सिर्फ मेरा हाथ है, क्योंकि यहां पर सिर्फ और सिर्फ मैं ही तो हूं, there is no one else sir, यहां पर कोई और है ही नहीं सर, ठीक है जी sir ji, there is no one else, यहां पर कोई और नहीं है, तो मेरी सफलता के पीछे सिर्फ और सिर्फ मेरा ही हाथ होगा गाइस, और किसी का हाथ नहीं होगा, ठीक है जी। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। Ease of formation and closure, sir sole proprietorship को खोलना भी आसान है और सोल प्रोप्राइटरशिप को गाइस बंद करना भी आसान है। नेक्स्ट पॉइंट बालको डिसएडवांटेजेस की तरफ मूव करते हैं। पहला डिसएडवांटेज बालको लिमिटेड रिसोर्सेज, और आपको याद होगा बालको रिसोर्सेज होते हैं फोर एम। फोर एम मतलब सर मैन, मशीन, मनी और material. Man machine money material बालको, मैन मशीन मनी मटेरियल, ये गाइस क्या है, ये हमारे फोर एम हैं। अब सोल प्रोप्राइटरशिप के केस में जब एक ही बंदा है तो मैन एक, मशीनरी भी एक दो चलाएगा, मनी भी थोड़ा बहुत ही होगा और मटेरियल भी बालको लिमिटेड ही होगा। तो क्या बोला मैंने, लिमिटेड रिसोर्सेज होते हैं guys. Next point limited life of a business concern, बालको जिसको हम लोग लिख सकते हैं lack of continuity, lack of continuity, ठीक है जी। ओके हाँ जी, चलो बालको एक सवाल मैं पूछूंगा इसी, यहां पर भी हमारा एक सवाल होगा कि सर अगर डेथ, ये पांच वर्ड्स दे रहा हूं गाइस, ये पांच का पंजा है, ठीक है जी, पांच का पंजा समझिए, death, retirement, इंसॉल्वेंसी, इंप्रिजनमेंट और ल्यूनेसी। हाँ जी, तो बालको आज का जो हमारा है आपका सेकंड होमवर्क, जो मैं कमेंट वाला होमवर्क देता हूँ, what is the meaning of lunacy. ठीक है guys, okay, so what is the meaning of lunacy guys, what is the meaning of lunacy, ये आपको मुझे जवाब देना है। ठीक है, डन बालको। तो क्या बोला मैंने, ये पाँचों में से अगर कुछ भी होगा आपको, हाँ जी बालको, इन पाँचों में से अगर आपको कुछ भी होता है तो बिजनेस हमारा बंद हो जाएगा, क्योंकि सोल प्रोप्राइटर अकेला है, डेथ हो गई बिजनेस बंद, रिटायर हो गया बिजनेस बंद, क्या कहते हैं ल्यूनेसी हो गया बिजनेस बंद, इंप्रिजनमेंट हो गया बिजनेस बंद, इंसॉल्वेंसी हो गया बिजनेस बंद। आई बात समझ में? ठीक है बालको, डन गाइस, क्लियर है? हाँ जी, हाँ चलिए गाइस, ओके ओके ओके, आगे बढ़ते हैं सर। अब आते हैं लिमिटेड लाइबिलिटी नहीं है गाइस, अनलिमिटेड लाइबिलिटी है, देयर इज अनलिमिटेड लाइबिलिटी। तो सर अनलिमिटेड लाइबिलिटी का मतलब क्या होता है? सर अनलिमिटेड लाइबिलिटी का मतलब ये होता है, हाँ जी गाइस, तो अनलिमिटेड लाइबिलिटी होगी सर। अनलिमिटेड लाइबिलिटी का मतलब क्या होता है? लाइबिलिटी अनलिमिटेड होती है भाई, मतलब पर्सनल प्रॉपर्टी भी इस्तेमाल हो जाएगी, मतलब मेरी पर्सनल प्रॉपर्टी भी दाव पर है मेरे भाई इस बिजनेस को लेकर, तो ये तो डिमेरिट हो गया ना। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं सर। लिमिटेड मैनेजरियल एबिलिटी, अब अकेला बंदा है, सब कुछ तो मैनेज कर नहीं पाएगा यार, तो लिमिटेड मैनेजरियल एबिलिटी होती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं sir. Joint Hindu family business, second form of business guys, joint Hindu family business. ठीक है जी, ओके, तो जॉइंट हिंदू फैमिली बिजनेस के बारे में जानेंगे। सो भैया joint Hindu family business, it is also known as बालको हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली बिजनेस। ठीक है जी, एग्जाम्पल बोले तो बालको, एग्जाम्पल बोले तो, एग्जाम्पल बोले तो बालको एक तो डाबर हो गया हमारा, असली मसाले सच सच, आ, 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 आप समझ गए होंगे गाइस। ठीक है जी, तो आ, ये दो जो है हमारे एग्जाम्पल है गाइस किसके, जॉइंट हिंदू फैमिली बिजनेस के, जो पहले जो थे आ, स्टार्ट हुए as joint Hindu family business, जो एक जॉइंट फैमिली ने स्टार्ट किया। लेटर ऑन आज की डेट में गाइस ये लोग कंपनीज वगैरह बन चुके हैं, बट स्टार्टिंग जो थी निकी बाल को एक तरह से जॉइंट हिंदू फैमिली बिजनेस की थी। अब सर ये जॉइंट हिंदू फैमिली बिजनेस क्या होता है, देखो नाम एज द नेम सजेस्ट, ठीक है, joint Hindu family business is run by a joint family, it is owned and managed by a joint family. ठीक है जी, तो बालको जो उसमें सबसे एल्डेस्ट मेंबर होता है उसको बोलते हैं हम लोग कर्ता। ठीक है जी, कर्ता या मुखिया या मैनेजर बोलते हैं, और सारी डिसीजन मेकिंग पावर इस कर्ता, मैनेजर या मुखिया के हाथ में ही होती है गाइस। ठीक है जी, ओके, चलिए So the Hindu undivided family business or joint Hindu family business is a unique form of business which is only found in India, guys. तो ये एक यूनिक फॉर्म ऑफ बिजनेस है जो कि सिर्फ इंडिया में पाया जाता है। आपको नाम से आइडिया लग रहा होगा कि क्यों इंडिया में पाया जाता है गाइस, ठीक है। Okay, it is governed by the provisions of the Hindu law, the Hindu Succession Act 1956 guys, ठीक है। तो the Hindu law, the Hindu Succession Act 1956 के अकॉर्डिंग बालको इसको गवर्न किया जाता है। And it is one of the oldest form of business in India. India के अंदर बालको सबसे ओल्डेस्ट फॉर्म है, ठीक है, वो जॉइंट हिंदू फैमिली बिजनेस ही था। चलिए आगे बढ़ते हैं, आ, कुछ और बातें जानते हैं गाइस। बेसिकली तीन जनरेशन इसकी मेंबर बन सकते हैं बालको, ठीक है। ओके, कहां लिखा हुआ है? लिखा हुआ है ये रहा। The basis of membership in the business is birth. जन्म लेते ही आप इस बिजनेस के मेंबर बन जाते हो। और तीन जनरेशन, तीन successive generations can become the member. जैसे कि सर ये तीन सक्सेसिव जनरेशन का मतलब क्या होता है? दादा वाली जनरेशन, पापा वाली जनरेशन, मेरी वाली जनरेशन। अब पर दादा वाली जनरेशन बहुत ज्यादा एज हो जाती है तो वो इसका पार्ट नहीं बन सकते, ठीक है। तो only three successful generation, successive generations can be the member of the business guys, ठीक है। ओके, एंड देखो ये रही डेफिनेशन आपकी, आपको डेफिनेशन देखनी है रही। It refers to a form of organization wherein the business is owned and carried by owned and carried by the members of a Hindu undivided family business, ठीक है जी। ओके, अच्छा, द द बिजनेस मैंने बताया ना आपको, the business is run by the eldest male member. जो एल्डेस्ट मेल मेंबर होते हैं वो इस बिजनेस को चलाते हैं और सारी डिसीजन मेकिंग पावर जो है इस कर्ता के हाथ में ही होती है, ठीक है जी। All members have equal ownership right, हर एक मेंबर के बाल को इक्वल ओनरशिप राइट है उस बिजनेस के अंदर। और जो बाकी मेंबर्स होते हैं उन्हें बोलते हैं हम लोग को पार्टनर्स, पार्टनर्स नहीं बोलते, क्या बोलते हैं गाइस? को पार्टनर्स बोला जाता है, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। देर आर टू सिस्टम बालको, देखो दो सिस्टम है गाइस, ठीक है। जॉइंट हिंदू फैमिली बिजनेस के अंदर देखा जाए बालको तो जॉइंट हिंदू फैमिली बिजनेस के अंदर दो सिस्टम होते हैं। एक होता है बालको दया भागा सिस्टम, दूसरा होता है गाइस मिताक्षरा सिस्टम। दया भागा, अपने वाला दया भाग गया, कहां भाग गया? वेस्ट बंगाल, आसाम एंड उड़ीसा। क्या बोला मैंने? वेस्ट बंगाल, आसाम एंड उड़ीसा भाग गया, जहां पर जहां पर क्या होता है गाइस, मेल और फीमेल दोनों मेंबर बन सकते हैं इस जॉइंट हिंदू फैमिली बिजनेस के, ठीक है जी। लेकिन Mitakshara system, Mitakshara starts with M guys, M मतलब सिर्फ मेल, तो वो बिजनेस जहां पर सिर्फ मेल ही मेंबर बनेंगे, that business will be known as बालको मिताक्षरा सिस्टम। एंड दया भागा सिस्टम गाइस क्या होता है, जहां पर दया भाग जाता है, तीन जगह भाग जाता है और वहां पर मेल फीमेल दोनों मेंबर बन सकते हैं। And Mitakshara system all over India applicable होता है except these three places, Assam, Orissa and West Bengal. और मिताक्षरा में सिर्फ मेल ही मेंबर बनेंगे, ठीक है। चलिए अब आते हैं इस फीचर्स की तरफ बढ़ते हैं। फीचर्स, तो पहला बाल को फीचर में पहला पॉइंट है फॉर्मेशन।
पहला पॉइंट क्या है गाइस, यहाँ पर फॉर्मेशन मिसिंग है भैया, देख लेना, है ना। तो फॉर्मेशन गाइस पहला पॉइंट है। और फॉर्मेशन का मतलब क्या होता है, देखो फॉर्मेशन का मतलब होता है ज्वाइंट हिंदू फैमिली बिजनेस की फॉर्मेशन कैसे होती है, तो मिनिमम दो मेंबर चाहिए, साथ में एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी चाहिए। Sir what is the meaning of ancestral property? So ancestral property का मतलब होता है बल्कि पूर्वजों और पुरखों की प्रॉपर्टी। तो क्या बोला मैंने, at least two members and ancestral property अगर आपके पास है तो आप जो है joint Hindu family business easily खोल सकते हैं गाइस। डन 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 डन, आगे बढ़े। चलिए लाइबिलिटी, तो भैया देखो कर्ता की लाइबिलिटी अनलिमिटेड हो जाएगी, जो कर्ता है कर्ता की लाइबिलिटी अनलिमिटेड है और बाकी सारे मेंबर्स की लाइबिलिटी लिमिटेड है। ऑल मेंबर्स, सारे मेंबर्स की लाइबिलिटी लिमिटेड और कर्ता को छोड़ दिया जाए तो कर्ता की लाइबिलिटी अनलिमिटेड है। सर क्यों है ऐसा? क्योंकि सारे काम तो कर्ता ही कर रहा है, सारी डिसीजन मेकिंग पावर कर्ता के पास ही है, ठीक है, कुछ भी करेगा तो कर्ता करेगा, बाकी मेंबर्स जो है वो उसके डिसीजन में दखलंदाजी नहीं दे सकते, तो इसीलिए बाकी मेंबर्स की लाइबिलिटी को लिमिटेड रखा गया और कर्ता जो कि सारे काम कर रहा है, सबसे एल्डेस्ट मेल मेंबर है, तो उसकी लाइबिलिटी को अनलिमिटेड रखा गया गाइस। कंट्रोल, कंट्रोल किसके हाथ में है? को जो कंट्रोल है वो किसके पास है? बल्कि सारा सारा कंट्रोल कर्ता के पास है। कर्ता is the most experience and the eldest male member of the family. Next point is guys continuity. यहां पर कंटिन्यूटी होती है बात को, कंटिन्यूटी क्यों होती है? क्योंकि यहां पर जो पावर है वो किसके पास है? कर्ता के पास है। अब कर्ता अगर, अगर डेथ हो जाए तो क्या होगा? Next eldest male member become कर्ता, ठीक है। तो अगर कर्ता मर गया गाइस तो अगला जो एल्डेस्ट मेल मेंबर होगा वो कर्ता बन जाएगा। Next minor members, yes sir, minor can be the member by birth, जन्म लेते ही बालको माइनर जो है इस बिजनेस का मेंबर बन जाता है। आगे बढ़ते हैं, एडवांटेजेस पे आते हैं बालको। पहला एडवांटेज इफेक्टिव कंट्रोल। कंट्रोल काफी अच्छा, काफी इफेक्टिव होता है joint Hindu family business case में। क्यों होता है सर? क्योंकि सबसे एक्सपीरियंस्ड पर्सन के पास जो है वो सारी पावर्स हैं। Next one continued business existence. Sir continue रहेगा बिजनेस, किसी के मेंबर के आने जाने से, डेथ से बिजनेस बंद नहीं होता है। क्यों नहीं होता है गाइस? क्योंकि जो अगला एल्डेस्ट मेल मेंबर है वो कर्ता बन जाता है। Next one limited liability of members. जो मेंबर्स हैं, जो को पार्टनर्स जिसको हम लोग कह रहे हैं, उनको पार्टनर्स की लाइबिलिटी लिमिटेड होती है, मतलब उनकी पर्सनल प्रॉपर्टी दाव पर नहीं लगी हुई। नेक्स्ट वन इंक्रीज लॉयलिटी, ये भी ठीक नहीं हुआ आज तक। तो बालको ये लॉयलिटी देख लेंगे प्लीज, है ना। तो इंक्रीज्ड लॉयलिटी एंड कोऑपरेशन बालको, तो यहां पर बालको लॉयलिटी एंड कोऑपरेशन आएगा, ठीक है। तो लॉयलिटी का मतलब क्या होता है बालको, जब भी हम लोग ध्यान देंगे ना, अब एक परिवार है, देखो सिंपल सिंपल क्या है गाइस, एक परिवार है, जब एक ही परिवार के लोग आपस में बिजनेस कर रहे हैं तो आपस में लॉयलिटी का क्या होगा, लॉयलिटी आपस में ज्यादा होगी, आपस में कोऑपरेशन ज्यादा होगा बालको, ठीक है। So increased loyalty and cooperation. चलिए नेक्स्ट पॉइंट इज डिसएडवांटेजेस की तरफ मूव करते हैं। पहला क्या है, लिमिटेड रिसोर्सेज। सर इनके पास भी तो लिमिटेड रिसोर्सेज ही होंगे, है ना, क्योंकि एक परिवार में कितने मेंबर होंगे, लिमिटेड होंगे। मैन कितने लिमिटेड, मटेरियल कितना लिमिटेड, ठीक है, मैन भी लिमिटेड हो गया, मटेरियल भी लिमिटेड हो गया गाइस, ओके, है ना भैया। तो मैंने बोला यार कि देखो रिसोर्सेज जो है बहुत ज्यादा लिमिटेड है। अब सब रिसोर्सेज लिमिटेड है कैसे, कि एक ही परिवार के लोग हैं, ठीक है जी, और कितने मैन होंगे, कितनी मशीनरी होगी, कितने गाइस सब कुछ होगा। आई बात समझ में, ठीक है, चलिए चलिए ठीक है, आगे। अनलिमिटेड लाइबिलिटी ऑफ कर्ता गाइस। तो कर्ता की लाइबिलिटी गाइस क्या है, कर्ता की लाइबिलिटी अनलिमिटेड है। मतलब मैंने बताया ना अभी आपको थोड़ी देर पहले ही कि कर्ता सारे काम कर रहा है, सारी पावर उसके पास है, तो उसकी लाइबिलिटी को अनलिमिटेड किया गया है यहाँ पर, ठीक है। तो ये डिमेरिट सा हो गया। डोमिनेंस ऑफ कर्ता, कर्ता कभी कभी गाइस अपना राज चलाता है, अपने तानाशाही करता है, बिना पूछे डिसीजन लेता है, गलत गलत डिसीजन भी ले लेता है इसी बीच, ठीक है, ओके, बिना किसी से कंसल्ट करे डिसीजन लेता है, तो डोमिनेंस ऑफ कर्ता हो गया गाइस। लिमिटेड मैनेजरियल स्किल, अब अकेला बंदा है तो सब कुछ मैनेज भी नहीं कर पाता, जैसे कि सोल प्रोप्राइटरशिप में भी ये सेम पॉइंट था, क्योंकि वहां पर भी एक ही बंदा मैनेज कर रहा था, तो same limited managerial ability, limited managerial skills था। यहां पर भी बालको सेम uh, एक ही बंदा करता ही सब कुछ कर रहा है, तो यहां पर भी बालको सेम ही डिमेरिट क्रिएट हो रही है क्या, लिमिटेड मैनेजरियल स्किल्स, एक बंदा सब कुछ मैनेज अच्छे से नहीं कर सकता, ठीक है जी। अब आते हैं बालको थर्ड मोड ऑफ बिजनेस पे guys, and the third mode of the third form of business guys partnership. So basically partnership क्या होता है, देखो बालको partnership जो है ना वो एक रिलेशनशिप होता है गाइस। क्या होता है, रिलेशनशिप, और ये तुम्हारे वाले की बात नहीं हो रही, ठीक है। तो partnership क्या है गाइस, partnership जो है ना एक रिलेशनशिप है between two and more person who are agreed to share the, who are ready to share the profits and losses, who are agreed to do the business together, ठीक है। जो किस बात के लिए एग्री है, साथ मिलकर बिजनेस करेंगे भाई, जो किस बात के लिए एग्री है, जो प्रॉफिट होगा आपस में बांट लेंगे भाई, जो लॉस होगा वो भी झेल लेंगे भाई, है ना। तो partnership एक रिलेशनशिप हो गया। इन दोनों को बोलेंगे बालको हम लोग पार्टनर्स, है ना, इन दोनों को बोलेंगे बालको पार्टनर्स। और इन दोनों को मिलाकर जो बिजनेस खुलेगा, इन दोनों को मिला के गाइस जो, जो क्या खुलेगा, जो बिजनेस खुलेगा इन दोनों की वजह से, ठीक है जी, उसको क्या बोलेंगे बालको, उसको बोलेंगे partnership फर्म, partnership फर्म बोलेंगे गाइस, ठीक है, ओके डन है। चलिए, so they will be called partnership firm. तो partnership क्या है guys, partnership is a relationship between two and more persons who are agreed to start a business together. They are ready to do the business, they are ready to share the profits and losses, they are known as partners. And what they open by their relationship, the business they open, it is known as partnership firm.
Okay, so, uh, partnership क्या है guys? According to the Indian Partnership Act 1932, oh my god, it, it must be noted. There's a act बालको. The act is the Indian Partnership Act 1932. Okay, the act is Indian Partnership Act 1932. So partnership is a relationship between two or more persons who have agreed to share the profits. जो किस बात के लिए agree कर रहे हैं guys? We will share the profits. ठीक है जी, carried on by all, सब चलाएंगे साथ में मिलके, ये कोई एक चला लेगा हम सबके बिहाफ पर। ठीक है, आई बात समझ में? तो partnership indirectly is a relationship in which people are agreed to share the profits and losses, they are agreed to start a business together, they are agreed to share the profits and losses guys. ठीक है, ओके, चलिए फीचर्स पे आते हैं बालको। पहला फीचर है फॉर्मेशन। फॉर्मेशन कैसे होगी बालको? partnership एक्ट 1932 के तहत होगी और विद एग्रीमेंट, एग्रीमेंट के साथ होगी। बिना एग्रीमेंट के बालको partnership नहीं होती है। ठीक है, एग्रीमेंट जरूर होगा जिसमें सारे टर्म्स एंड कंडीशन लिखे हुए होंगे गाइस। ठीक है, क्या होगा बालको? एक लीगल एग्रीमेंट जरूर होगा जिसके अंदर सारी टर्म्स एंड कंडीशन लिखी होगी, क्या प्रॉफिट होगा, किसको कितना प्रॉफिट मिलेगा, किसको कितना लॉस मिलेगा, किसको कितना कैपिटल लगाना है, किसकी क्या क्या ड्यूटीज हैं, लड़ाइयां होंगी तो कैसे दूर करेंगे, कैपिटल पे इंटरेस्ट मिलेगा कि नहीं मिलेगा, ड्राइंग्स पे इंटरेस्ट चार्ज होगा कि नहीं होगा, वो सारी बातें, वो सारी टर्म्स एंड कंडीशन बालको कहां पर लिखी होती हैं? उस partnership के अंदर लिखी हुई होती हैं गाइस। ठीक है, चलिए लाइबिलिटी पे आते हैं बालको। लाइबिलिटी क्या है? द लाइबिलिटी इज अनलिमिटेड बालको। ठीक है, in this case the liability is unlimited. सारे पार्टनर्स की लाइबिलिटी क्या होगी बालको? सारे के सारे पार्टनर्स की लाइबिलिटी अनलिमिटेड होगी, जॉइंटली होगी गाइस। ठीक है, रिस्क बियरिंग बालको, रिस्क जो होगा वो सारे पार्टनर्स में डिवाइड हो जाएगा, डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, सबको साथ मिलकर सारा लॉस झेलना है बालको। ठीक है, तो risk will be divided. Next one, decision making and control. सारे पार्टनर साथ मिलकर डिसीजन लेते हैं बालको, म्यूचुअल कंसेंट से लेते हैं, आपसी सहमति से लेते हैं गाइस। ठीक है, so all the decision will be taken with the mutual consent, with the with the सहमति, विद द सहमति ऑफ ईच अदर गाइस। ठीक है, देखो ये लिखा mutual consent. Next one continuity बालको, कॉन्टिन्यूटी यहां पर जो है आ, देखा जाए तो अगर कॉन्टिन्यूटी यहां पर देखने को नहीं मिल पाती है बालको, क्योंकि क्या हुआ, partnership, देखो दो चीजें हैं, प्लीज सुनिएगा, दो चीजें। एक होता है सर partnership और एक होती है partnership फर्म। अब सर देखो किसी एक बंदे की डेथ, रिटायरमेंट, इंसैनिटी कुछ भी अगर हो जाए तो सर कोई बात नहीं, बाकी पार्टनर है बिजनेस चलाने के लिए, तो partnership फर्म के अंदर कॉन्टिन्यूटी होती है। लेकिन जब कोई एक भी पार्टनर की डेथ हो गई या कोई नया पार्टनर आएगा तो हर बार हमें नई partnership बनानी पड़ेगी। partnership मतलब वो हर बार नई रिलेशनशिप बनाना पड़ेगा, मतलब हर बार एक नया एग्रीमेंट बनाना पड़ेगा। मतलब कि सर partnership में कॉन्टिन्यूटी नहीं है, हर बार एक नई partnership बनेगी जब भी कोई आएगा, जब भी कोई जाएगा। ठीक है, तो partnership के अंदर बालको कॉन्टिन्यूटी नहीं होती, partnership फर्म के अंदर होती है। नेक्स्ट वन बालको, मेंबर्स मिनिमम टू मैक्सिमम फिफ्टी। ठीक है जी, ओके, तो मिनिमम मेंबर्स बालको two, maximum members are fifty. Okay done, चलिए आगे बढ़ते हैं।
म्यूचुअल एजेंसी बालको, म्यूचुअल एजेंसी का मतलब क्या है? एक पार्टनर कुछ करेगा बाकी पार्टनर्स भी फंसेंगे। एक पार्टनर कुछ करेगा तो बाकी पार्टनर्स भी फंसेंगे। An act of one partners binds other partner, an act of one partner binds other partners. ठीक है, नेक्स्ट वन एडवांटेजेस पे आते हैं बालको। Ease of formation and closure, sir खोलना भी आसान है, बंद करना भी आसान है। क्यों? क्योंकि सर देखो basically registration is not compulsory. एक ही बात ध्यान रखना बालको, क्या? The registration is not compulsory. Without registration, you can start a business. That is why there is a ease of formation and closure. खोलना भी आसान है, बंद करना भी आसान है। ठीक है, चलिए next one, balanced decision making. बालको जो डिसीजन मेकिंग होगा, होगा काफी ज्यादा बैलेंस्ड होगा। ठीक है जी, मतलब सर कि, आ, कुछ पूछने आ, बताने के लिए सबकी सहमति चाहिए, कोई भी डिसीजन लेने के लिए सबकी सहमति चाहिए, सब लोग एग्री करेंगे तभी डिसीजन लिया जाएगा। ठीक है, तो क्या हो गया गाइस, यहाँ पर हो गया balanced decision making. Next one, more funds. अगर कंपेयर करें हम लोग सोल प्रोप्राइटरशिप से तो यहाँ पर क्या है गाइस, ज्यादा फंड्स हैं, क्योंकि वहाँ पर एक ही बंदा था, यहाँ पर कम से कम पचास हो सकते हैं। ठीक है, next one, sharing of risk. Risk भी डिवाइड हो जाता है बालको, है ना, risk will be shared between all the partners. So क्या है गाइस, ये भी एक एडवांटेज है। नेक्स्ट वन, सीक्रेसी मेंटेन कर सकते हैं, इनको अपने, अ, प्रॉफिट और लॉस को पब्लिश करने की जरूरत नहीं, वेबसाइट पे अपलोड करने की जरूरत नहीं है। As compare to joint stock company, joint stock company में अपने अफेयर्स को, अपने प्रॉफिट एंड लॉस को पब्लिश करना पड़ता है। ठीक है जी, दिखाना पड़ता है, आम जनता को दिखाना पड़ता है, लेकिन इनको दिखाने की जरूरत नहीं है, सीक्रेसी होती है, they can maintain the confidentiality of their information. Next one, disadvantages की तरफ मूव करते हैं बालको। डिसएडवांटेज में पहला है अनलिमिटेड लायबिलिटी। मतलब क्या है गाइस, लायबिलिटी अनलिमिटेड है, सारे पार्टनर्स की पर्सनल प्रॉपर्टी दाव पर है। ठीक है, next one, limited resources. Sir जी देखो कितना भी पैसा होगा लेकिन होगा तो लिमिटेड ही। पचास मेंबर लिमिट हो गया, पचास लोगों के पैसे लिमिट हो गए, मशीनरी पचास साठ हो गई सर, है ना, मटेरियल भी इतना ही आएगा। तो कहने का मतलब क्या है, लिमिटेड हो गया, अनलिमिटेड नहीं हुआ। Next one, possibility of conflict. आपने सुना होगा यार partnership के अंदर लड़ाइयां बहुत होती हैं, आपस में लोग लड़ जाते हैं कई बार डिसीजन के ऊपर। दो, दो, दो लोग कह रहे हैं वो डिसीजन लो, दो लोग कह रहे हैं नहीं नहीं ये डिसीजन लो। ठीक है, next one, lack of continuity. किसके अंदर? partnership के अंदर कॉन्टिन्यूटी नहीं होती है। जब भी कोई आएगा, जब भी कोई जाएगा, हर बार नई partnership बनानी पड़ेगी। ठीक है, तो lack of continuity in the partnership, partnership में कॉन्टिन्यूटी नहीं होती, हर बार एक नया रिलेशनशिप बनाना पड़ता है गाइस। ठीक है जी, okay, next one, lack of public confidence. लोगों को भी कॉन्फिडेंस नहीं होता है। आपने सुना होगा यार कि partnership जो है वो रिलेशंस खराब कर देती है, partnership जो है दोस्त दोस्त भाई भाई में लड़ाई करवा देती है। और दूसरा गाइस कि इनके अकाउंट्स पब्लिश नहीं हो रहे हैं तो भी दिक्कत है, है ना। चलो अब आते हैं guys types of partners. Partners कितने टाइप्स के होते हैं एक बार ये देख लेते हैं गाइस। सो पहला है गाइस एक्टिव और वर्किंग पार्टनर। एक्टिव पार्टनर वो पार्टनर होता है जो एक्टिवली पार्टिसिपेट करता है हर चीज के अंदर, है ना। So active partner is a partner who actively participate in each and every aspect of business.
Next one is sleeping और डॉर्मेंट पार्टनर। स्लीपिंग और डॉर्मेंट पार्टनर वो पार्टनर होता है जो सोता रहता है, जो एक्टिवली पार्टिसिपेट नहीं करता है गाइस, ठीक है। Next one is secret partner बालको, सीक्रेट पार्टनर वो पार्टनर होगा जो, जो गाइस क्या होगा, जिसका नाम पब्लिक को नहीं पता होगा, ठीक है। तो whose name is unknown to the general public, whose name is unknown to the general public. देखो पब्लिक को नहीं पता उसका एसोसिएशन, उसका हमारे साथ जुड़ाव है, वो हमारे साथ मिला हुआ है, ठीक है जी, वो हमारा मेंबर है, ये बात पब्लिक को नहीं पता। That partner is known as, is known as a secret partner. आगे बढ़ते हैं। नॉमिनल पार्टनर कौन होता है बालको? देखो नॉमिनल पार्टनर वो पार्टनर होता है जो अपना नाम दे देता है कि ये लो मेरा नाम ले जाओ, मेरे नाम का इस्तेमाल करो, बिजनेस करो, मैं पार्टनर नहीं बनूंगा, मैं डेली आऊंगा नहीं, ना प्रॉफिट लॉस चाहिए मेरे को, नहीं भाई साहब, बस मेरा नाम ले जाओ। अब जैसे मान लो हमें अमिताभ बच्चन जी के पास गए, हमने बोला अमिताभ बच्चन जी आप हमारे पार्टनर बन जाओ। उन्होंने बोला कि नहीं यार मेरे पास कहाँ टाइम है ना, मेरे पास टाइम है, देखो अब एज भी हो रही है तो इतना ज्यादा एनर्जी भी नहीं है कि मैं तुम्हारे दुकान पे आके रोज बैठ पाऊं, लेकिन एक काम करो ना, मेरी, मेरा नाम ले जाओ, अपनी दुकान के आगे लिख दो अमिताभ बच्चन ढाबा, श्री अमिताभ बच्चन ढाबा, तो क्या होगा, मेरे नाम से कस्टमर्स आएंगे। तो मेरा नाम ले जाइए और मेरे नाम के साथ जो गुडविल अटैच है उसका इस्तेमाल करिए, उसके मजे लीजिए। That partner is known as nominal partner. Next one is guys partner by estoppel, जो अपने बिहेवियर, अपने एक्सप्रेशन से सामने वाले को वो दिखा दे कि वो हमारा पार्टनर है, लेकिन रियलिटी में वो हमारा पार्टनर नहीं है। So in reality he is not our partner, in reality he is not our partner, ठीक है जी, but he is our partner. Okay, सामने अपने एक्सप्रेशन से, अपने बिहेवियर से, अपने कंडक्ट से सामने वाले को ये दिखा दे कि वो हमारा पार्टनर है, लेकिन रियलिटी में वो हमारा पार्टनर नहीं है। That partner is partner by estoppel. Shortcut trick क्या बताइए मैंने, ऐसे ही पार्टनर बन गया, ऐसे ही अपने बिहेवियर से, अपने एक्सप्रेशन से, अपने एक्सप्रेशन से ऐसे ही पार्टनर बन गया, उसे बोलते हैं एस्टॉपल पार्टनर, ठीक है जी। ओके, तो यहाँ पे लिखा भी हुआ partner by estoppel is one who, who by his words conduct gives an impression to the other that he is our partner. That partner is partner by estoppel. ना ही पैसा लगाया, ना ही रोज दुकान पे बैठता है, ना ही प्रॉफिट एंड लॉस झेलता है, लेकिन लायबिलिटी अनलिमिटेड हो जाएगी। क्यों? क्योंकि अगर मैं उस किसी तीसरे बंदे का पैसा लेके भाग गया तो इसको भी पकड़ेंगे लोग, क्योंकि ये भी तो आया था पार्टनर बन के कि हाँ हाँ मैं तो पार्टनर हूं, अपने एक्सप्रेशन से दिखा रहा था कि पार्टनर है, तो ये भी फंसेगा इस, ठीक है। Okay, next one is partner by holding out. देखो partner by estoppel, partner by holding out, 90% दोनों सेम है, 10% अलग क्या है?
कि पिछले केस में वो अपने बिहेवियर से खुद सामने वाले को पार्टनर लग गया था, इस केस में मैं इसको पार्टनर रिप्रेजेंट कर रहा हूं और ये मना नहीं कर रहा है। So we are representing him as a partner and he is not denying such impression, that is known as partner by holding out. हमने पार्टनर होल्ड किया है। Who is represented as a partner and he does not deny such impression guys, ठीक है, ओके। तो क्या है guys, partner by holding out बोलते हैं इसको। चलिए पढ़ के देख लेते हैं गाइस। एक्टिव पार्टनर वो पार्टनर होता है जो कैपिटल कंट्रीब्यूट करता है, मैनेजमेंट पार्टिसिपेट करता है, प्रॉफिट और लॉस भी शेयर करता है और उसकी लायबिलिटी अनलिमिटेड होती है गाइस। स्लीपिंग पार्टनर वो पार्टनर होता है जो कैपिटल तो कंट्रीब्यूट करता है लेकिन मैनेजमेंट पार्टिसिपेट नहीं करता, काम धंधा नहीं करता, प्रॉफिट और लॉस मांगने आ जाता है और उसकी लायबिलिटी अनलिमिटेड होती है, ठीक है। सर सीक्रेट पार्टनर वो पार्टनर होता है जो कैपिटल भी कंट्रीब्यूट करता है, मैनेजमेंट में भी पार्टिसिपेट करता है, प्रॉफिट और लॉस भी लेता है देता है और लायबिलिटी अनलिमिटेड है, लेकिन इसके बारे में पब्लिक को नहीं पता होता। सर नॉमिनल पार्टनर वो पार्टनर है जिसने अपना नाम दिया था, उसकी गुडविल दी थी, कैपिटल नहीं लगाया, मैनेजमेंट पार्टिसिपेट नहीं करता है, प्रॉफिट और लॉस नहीं झेलता लेता देता, लेकिन लायबिलिटी अनलिमिटेड है। सर क्यों अमिताभ बच्चन की लायबिलिटी कैसे हो गई? अब मान लो कुछ भी गड़बड़ हुई तो हम तो फंसेंगे, साथ में किसका नाम फंसेगा? अमिताभ बच्चन जी का नाम फंसेगा, ठीक है, ओके। पार्टनर बाय एस्टॉपल क्या है गाइस? जो कैपिटल कंट्रीब्यूट नहीं करता, जो मैनेजमेंट पार्टिसिपेट नहीं करता, जो प्रॉफिट लॉस शेयर नहीं करता, लेकिन लायबिलिटी अनलिमिटेड है, क्योंकि सामने वालों की नजरों में तो वो हमारा पार्टनर है, है ना, तो उसकी लायबिलिटी अनलिमिटेड हो गई। बालको सेम केस होल्डिंग आउट में भी होगा, क्योंकि इस बार मैंने पार्टनर रिप्रेजेंट कर दिया था तो सामने वालों की नजरों में तो वो पार्टनर है ही हमारा, ठीक है, ओके। चलिए अब आते हैं गाइस टाइप्स ऑफ partnership. Partnership जो है बालको उसको दो पार्ट्स में क्लासिफाई किया जाता है, पहला on the basis of duration, दूसरा on the basis of liability. तो ड्यूरेशन के बेसिस पे बालको पहला है partnership एट विल, दूसरा है पर्टिकुलर partnership. पहला बालको partnership एट विल, दूसरा particular partnership. Sir partnership at will क्या होता है? देखो जब हमारी, जब तक हमारी इच्छा है, जब तक हमारा मन मिल रहा है, तब तक की partnership है, that partnership is known as partnership at will. अब सर ये पर्टिकुलर partnership क्या होती है? जो एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड या एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के लिए होती है। तो जब भी कोई partnership एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के लिए होगी, जब भी कोई partnership एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए होगी, that partnership will be known as particular partnership. Next one is guys on the basis of liability. तो लायबिलिटी के बेसिस पर क्या partnership होती है गाइस? पहला है जनरल partnership और दूसरा है गाइस लिमिटेड partnership, ठीक है। So general partnership is a partnership in which the, the all the partners have the unlimited liability guys, ठीक है। तो जनरल partnership वो partnership होती है गाइस जिसके अंदर क्या होता है, सारे पार्टनर्स की अनलिमिटेड लायबिलिटी होती है, ठीक है। And limited partnership is a partnership in which in which one partner has unlimited liability and other partners have limited liability guys, ठीक है। तो एक पार्टनर की अनलिमिटेड होगी, बाकी सारे पार्टनर्स की लिमिटेड होगी, that liability is known as a limited partnership guys, ठीक है। डन है, क्लियर है। चलिए तो ये हमने पढ़ लिया गाइस सारा। partnership डीड की तरफ आते हैं। देखो partnership डीड क्या होता है, देखो partnership डीड मतलब एक रिटर्न एग्रीमेंट। पार्टनर्स के बीच में क्या होता है गाइस, एक रिटर्न एग्रीमेंट होता है। अब एग्रीमेंट तो होता है, तो हमने पढ़ रखा है कि बिना एग्रीमेंट के partnership खुलेगा ही नहीं, लेकिन agreement can be written on oral, है ना। मान लो भैया हमने डिसाइड किया कि सारा प्रॉफिट मेरे पास रहेगा 90%, 10% आप लोगों के पास रहेगा। लॉस जो होगा उल्टा करेंगे, 90% लॉस आप लोगों के पास, 10% लॉस मेरे पास। मैं काम वाम करने नहीं आया करूँगा भाई, इतना टाइम नहीं है मेरे पास, मैं काम वाम करने नहीं आऊँगा। तो ये क्या है, हम सब लोग कुछ टर्म्स, कुछ बातों पर एग्री कर रहे हैं और इसी को क्या बोलते हैं गाइस, एग्रीमेंट बोलते हैं। अगर हमने ओरली किया है तो ओरल एग्रीमेंट, अगर यही सारी बातें लिख ली उसे बोलेंगे written agreement, and the written agreement is known as partnership deed guys, ठीक है। So partnership comes into existence through an agreement which is entered into the partners. The agreement may be verbal और written, even though it is not essential to have a written agreement. जरूरी नहीं है कि रिटन एग्रीमेंट ही हो, बट एडवाइजेबल होता है कि यार लिख लोगे तो बाद में दिक्कत नहीं होगी, ठीक है जी। तो ये रही बात को partnership की partnership डीड की definition. Partnership deed is the written agreement which specify the terms and condition that governs the partnership बालको, ठीक है, क्लियर है, डन है। चलिए अब क्या क्या लिखा हुआ होता है देखो ये सब चीजें कुछ चार पाँच पॉइंट्स आपको याद करने हैं, है ना, बहुत सारे पॉइंट्स हैं। Name of the firm, nature of the firm, business, ठीक है जी, location of the business, duration of the business, investment made by each partner, distribution of profit and losses, duties and obligation, salary withdrawals वगैरह, है ना। तो इसमें तो कोई, कोई से बाल को पाँच छह पॉइंट्स आपको याद कर लेने हैं, ओके। चलिए अब आते हैं रजिस्ट्रेशन ऑफ partnership फर्म। क्या partnership फर्म का रजिस्ट्रेशन कंपलसरी है, ये ऑप्शनल है? तो मैंने स्टार्टिंग के अंदर ही बता दिया था बालको इस टॉपिक के कि partnership का जो रजिस्ट्रेशन होता है बालको वो ऑप्शनल होता है, लेकिन करवा लोगे तो बहुत सारे फायदे हो जाएँगे, जैसे कि आप, आ, केस कर सकते हैं बालको, you can easily file a case against the third party, है ना, you, the third party can file a case against you. Uh, उसके बाद guys, the, the partners can file case against the partnership firm, the partnership firm can file case against the partners. तो एक कानून की नजरों में जब एक एंटिटी मिल जाएगी, रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, तो आप आपस में केस वगैरह फाइल कर सकते हैं, कुछ डिस्प्यूट्स होंगे तो उसे लीगली सुलझा सकते हैं, है ना। तो ये सब चीजें हैं गाइस, ओके। चलिए अब आते हैं guys next one, cooperative society. तो देखो यार cooperative society is a unique form of business, है ना, जो बालको प्रॉफिट के लिए नहीं होता, किसके लिए होता है guys? It is done for welfare of members. नाम से ये कोऑपरेटिव, कोऑपरेटिव मतलब वर्किंग टुगेदर, वर्किंग टुगेदर को क्या बोलते हैं बालको? कोऑपरेटिव बोलते हैं। And it is done for the welfare of members, Welfare of members. तो मेंबर्स के वेलफेयर के लिए गाइस कोऑपरेटिव सोसाइटी जो है चलाई जाती है गाइस। ओके, नेक्स्ट वन। तो यहाँ पे लिखा हुआ है the term cooperative means working together, ठीक है जी। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, समझते हैं चीजों को। It aims to protect and promote economic interest. बालको मेन एम क्या है गाइस कि प्रोटेक्ट करेंगे, प्रमोट करेंगे किसको, इकोनॉमिक एंड सोशल इंटरेस्ट के लोगों को। It is an association of person not capital. ये लोगों का समूह है ना कि पैसे का समूह है। यहाँ पर हम लोगों के लिए अब पैसा ज्यादा जरूरी नहीं है, यहाँ पर हम लोगों के लिए मेंबर्स और लोग ज्यादा जरूरी है, ठीक है। ओके, उसके बाद बालको उसके लिए कानून बना हुआ है द कोऑपरेटिव सोसाइटीज एक्ट 1912, है ना। द कोऑपरेटिव सोसाइटीज एक्ट 1912 के तहत कोऑपरेटिव सोसाइटी को अच्छे से चलाया जाता है गाइस, ठीक है। कम से कम 10 मेंबर होने चाहिए बालको, मैक्सिमम लिमिट डिफाइन नहीं है, ठीक है। उसके बाद रजिस्ट्रेशन कंपलसरी है बालको, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन जो है गाइस क्या है यहाँ पर कंपलसरी है रजिस्ट्रेशन, इस बात को ध्यान रखना है, ठीक है। यहाँ पर बात को एक प्रिंसिपल फॉलो होता है, each for all and all for each, each for all and all for each. उसके बाद बालको self help through mutual help, अपनी अपनी भलाई करना दूसरों की भलाई करते करते, ठीक है। यहाँ पर एक और प्रिंसिपल फॉलो होता है बालको, वोटिंग वाला principle, one head one vote, one man one vote, ठीक है। सर एक इंसान एक ही वोट डालेगा। जब डायरेक्टर्स का चुनाव होता है तो यहाँ पर चलाता कौन है उसको, कोऑपरेटिव सोसाइटी को चलाने वाले लोग होते हैं, उनको बोलते हैं डायरेक्टर्स, ठीक है। मैं ये भी मेंबर्स ही होते हैं, मेंबर्स के बीच में इलेक्शन होता है, जो लोग जीतते हैं तो वो लोग बनते हैं डायरेक्टर। अब ये मेंबर्स के बीच, बीच में जो इलेक्शन होगा वो इक्वालिटी के बेस पर होगा, एक शेयर का एक ही वोट है, सॉरी एक इंसान का एक ही वोट है guys, one head one vote. Features पे आते हैं, पहला बाल को वॉलंटरी मेंबरशिप। अगर आप मेंबर बनना चाहते हैं तो अपनी इच्छा से मेंबर बनिए, हम आपको फोर्स नहीं करते हैं, ठीक है। आपका इंटरेस्ट है, आपका मन है तो आप आके मेंबर बनिए। 18 साल से ऊपर है कोई भी इंसान आके इसका मेंबर बन सकता है, ठीक है, इच्छा से। लीगल स्टेटस बाल को देखो, रजिस्ट्रेशन कंपलसरी होता है, registration of the cooperative society is compulsory, तो लीगल स्टेटस प्रॉपर मिलता है इन लोगों को, कानून की नजरों में बाल को अच्छी जगह मिलती है इन लोगों को, है ना। लिमिटेड लाइबिलिटी बाल को सारे इंपॉर्टेंट बाल को पॉइंट, अब तक हमने तीन पढ़े, तीनों में लाइबिलिटी अनलिमिटेड थी, ये इकलौता अब तक का बिजनेस आया है जिसके अंदर लाइबिलिटी क्या है, लिमिटेड है, मतलब पर्सनल प्रॉपर्टी यूज नहीं होगी, ठीक है। चलिए कंट्रोल बाल को, कंट्रोल जो है किसके पास है, डायरेक्टर्स के हाथ में होगा। डायरेक्टर्स कैसे बनते हैं बाल को, इलेक्शन के थ्रू बनते हैं, ठीक है जी। और देखो यहाँ पे इलेक्शन कैसे होता है, one man one vote system के थ्रू होता है गाइस। ओके, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं बाल को, आगे बढ़ते हैं।
चलिए सर, ठीक है। सो कोऑपरेटिव सोसाइटी जो है बालको, उसके अंदर क्या होता है, सर्विस मोटिव होता है। तो मैं स्टार्टिंग से बोलता हुआ आ रहा हूं कि सर कोऑपरेटिव सोसाइटी प्रॉफिट के लिए नहीं, social welfare, service welfare, members welfare, service motive के लिए होता है गाइस, ठीक है। Okay, next one is merits पे आते हैं बालको। पहला मेरिट है इक्वालिटी इन वोटिंग राइट। तो भैया सबको इक्वल वोटिंग राइट्स मिलते हैं, है ना। Everyone has the right to vote, one share one vote मिलता है यहाँ पर, सॉरी वन मैन वन वोट मिलता है यहाँ पर, गलती कर रहा हूँ बालको बार बार मैं, है ना, क्योंकि ज्वाइंट स्टॉक कंपनी के अंदर वन शेयर वन वोट है। अभी हम लोग कोऑपरेटिव सोसाइटी पढ़ रहे हैं तो यहाँ पर क्या है guys, one head one vote, one man one vote, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट वन बालको लिमिटेड लाइबिलिटी। तो सारे पार्टनर्स की लाइबिलिटी क्या होगी बालको, सारे जितने भी हमारे कोऑपरेटिव सोसाइटी के मेंबर्स होंगे उन सबकी लाइबिलिटी जो है गाइस लिमिटेड है। नेक्स्ट वन स्टेबल एग्जिस्टेंस, मतलब कि कंटिन्यूटी होती है, किसी एक मेंबर के मरने से कोऑपरेटिव सोसाइटी बंद नहीं होती है, ये चलती रहती है गाइस, कंटिन्यूटी देखने को मिलेगी। नेक्स्ट वन बालको economy in operation. Sir economy in operation का मतलब क्या होता है, they operate on large scale, ये लोग लार्ज स्केल पे ऑपरेट करते हैं, है ना, लार्ज स्केल पे बालको ये लोग ऑपरेट करते हैं, इसकी वजह से क्या होता है, जो कॉस्ट होती है गाइस वो कॉस्ट कम आती है। तो they operate on large scale and the cost is very low. Okay, next one support from government. Government भी गाइस उनको सपोर्ट करती है, कैसे भैया, in the form of low taxes, subsidies, ठीक है जी, and low interest rate on loans. तो ये सब बालको सपोर्ट गवर्नमेंट की तरफ से भी कोऑपरेटिव सोसाइटी को मिलता है। Next one ease of formation, खोलना भी आसान है यार, है ना सर। खोलना क्यों आसान है, कम से कम दस लोग चाहिए और आपको कोऑपरेटिव सोसाइटीज एक्ट को फॉलो करना है, इसके प्रोविजंस को, और दस एडल्ट मेंबर होंगे तो बिजनेस जो है आपका, ये कोऑपरेटिव सोसाइटी जो है बालको आपका खुल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट वन डीमेरिट्स पे आते हैं। पहला डीमेरिट बालको लिमिटेड रिसोर्सेस, जो रिसोर्सेज गाइस वो क्या है, बहुत ज्यादा लिमिटेड है, मैन, मशीन, मनी, मटेरियल। अब दस ही लोग तो होंगे, ठीक है जी गाइस, ओके। तो ये भी हो गया बालको लिमिटेड रिसोर्सेज, और शॉर्टेज ऑफ फंड्स बहुत रहता है बालको इन लोगों के पास, क्योंकि ये अभी भी तो बताया हमने, they are not the association of capital, they are the association of members. तो कई बार चीजों की कमी इनके पास देखने को मिलती है guys. Inefficiency in management, they are, they have not huge funds to hire the professionals, they do not have the huge funds to, to manage the, to manage, to, uh, to hire the people who can manage the business, uh, effectively, ठीक है। तो इनके पास गाइस नहीं है इतने पैसे कि ये लोग मैनेजर्स को, प्रोफेशनल्स को हायर कर सकें बिजनेस को मैनेज कराने के लिए, ठीक है। Next one is lack of secrecy. Sir यहां पर सीक्रेसी नहीं मेंटेन होती। सर क्यों नहीं होती है? क्योंकि इनको पब्लिश करना पड़ता है, सारे मेंबर्स को बताना पड़ता है, जितने भी मेंबर्स जो हैं यहाँ पर उन सबको बताना पड़ता है कि हमारे बिजनेस में क्या चल रहा है, कैसा चल रहा है, कितना चल रहा है। नेक्स्ट वन बालको गवर्नमेंट कंट्रोल। तो गवर्नमेंट के पास बालको बहुत कंट्रोल है। गवर्नमेंट अगर आपको क्या दे रही है, गवर्नमेंट अगर आपको सपोर्ट प्रोवाइड कर रही है तो वो आपकी एक्टिविटीज को कंट्रोल भी करेगी। तो गवर्नमेंट कंट्रोल भी बालको बहुत देखने को मिलता है।
डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन, बालको ओपिनियन के अंदर बहुत ज्यादा डिफरेंस होता है। कोई कहता है कि ऐसे करो, कोई कहता है ऐसे करो, कुछ मेंबर्स कहते हैं ऐसे करो, कुछ मेंबर्स कहते हैं वैसे करो। तो यहाँ पर डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन बहुत देखने को मिलता है। अब आते हैं टाइप्स ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटी की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। तो पहला है बालको कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी। तो consumer cooperative society are opened by the consumer, simple सी बात है सर। कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी कौन ओपन करेगा sir? Consumer cooperative society will be opened by the consumers, ठीक है जी। कौन ओपन करेंगे बालको इसको? कंज्यूमर्स ओपन करेंगे। पहली बात बिल्कुल सही बात है सर। क्यों ओपन करते हैं भैया? टू बाय कंज्यूमर गुड्स, है ना, to buy consumer goods at, uh, lower prices, to eliminate the middleman. तो consumer cooperative society opened by the consumers to buy consumer goods at, uh, you know, uh, in bulk quantity and to reduce the price, eliminate the middleman. ये चार पांच बातें ध्यान रखनी है, दोबारा रिपीट कर रहा हूं, वीडियो रोक रोक के लिखना चाहो तो लिख लेना। Consumer cooperative society opened by the consumers to buy consumer goods at, uh, in, in large quantity, to reduce the, uh, the cost of the goods, है ना, बाय एलिमिनेटिंग द मिडलमैन। अगर आप लार्ज क्वांटिटी में खरीदोगे तो डायरेक्टली जो है मैन्युफैक्चरर से खरीद लोगे, डायरेक्टली जो है होलसेलर से खरीद लोगे, तो जो रिटेलर का कमीशन है वो बच गया, वो आपकी जेब में चला गया और उसको आपने बांट दिया मेंबर्स में, वेलफेयर हो गया, ठीक है, okay. Next one is guys producer cooperative society opened by the producers, सही बात है sir, to, to, uh, buy raw material in bulk quantity, reduce the cost by eliminating the middleman, ठीक है। Next one is guys marketing cooperative society, it is opened by the producer, sir ये भी प्रोड्यूसर ओपन करेंगे, ठीक है जी, to sell their output through a centralized agency. तो एक सेंट्रलाइज्ड एजेंसी के थ्रू अपने आइटम्स को बेचने के लिए, खरीदने के लिए नहीं, आइटम्स को बेचने के लिए, ताकि जो, आ, हमें अच्छा प्राइस मिल जाए। अगर मैं खुद जाके बेच के आऊंगा अच्छा प्राइस नहीं मिलेगा, सेंट्रलाइज्ड एजेंसी के थ्रू बिकवाऊंगा तो अच्छा प्राइस मिलेगा बालको, ठीक है। Farmers cooperative society opened by the farmers to buy, to buy seeds and other, other you know, uh, चीजें, uh, जो भी फार्मिंग में यूज होती हैं, uh, at lower prices and to sell their output at higher prices guys, ठीक है, थ्रू अ सेंट्रलाइज्ड एजेंसी। उसके बाद credit cooperative society are opened by the, uh, members of the society, are opened by the households to provide financial support and financial assistance to its members. Cooperative housing society बालको it is opened by the households who have a dream to open their, to own their own house, ठीक है जी। Uh, so, uh, what they do, they make a cooperative society and they provide fin-, uh, they provide housing accommodation, they provide you know houses at a reasonable prices at a reasonable cost, ठीक है।
डन बाल को क्लियर? तो ये तो पढ़ लिया हमने, आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं बाल को लास्ट टॉपिक इस चैप्टर का। Everyone let's talk about the last topic of this chapter, and the last topic is guys what? Uh, it is joint stock company. Sir business करने का जो लार्जेस्ट फॉर्म होता है ना, उस फॉर्म को क्या बोलते हैं बालको हम लोग? Joint stock company. So joint stock company is the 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 largest form of doing a business guys. ठीक है, पहली चीज। और, और क्या जाने वाले को इसके बारे में हम लोग डायरेक्टली डेफिनेशन की तरफ बढ़ जाते हैं एक बार। अ, देखो कंपनी, जॉइंट स्टॉक कंपनी का जो रजिस्ट्रेशन होता है गाइस वो कैसे होता है? द कंपनीज एक्ट 2013 के तहत होता है, या इससे जो प्रीवियस लॉ था जो 1956 में था, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग होगा या उससे पिछले, अ, कानून के तहत होगा। ठीक है जी, okay. A company can be described as an artificial person. Company क्या होती है बालको? एक आर्टिफिशियल पर्सन होता है। Sir what is the meaning of artificial person? देखो यार, कंपनी को ना हम जानबूझ के एक आर्टिफिशियल पर्सन क्रिएट करते हैं लीगल प्रोसेस फॉलो करके, ताकि, ताकि जब ये कंपनी आर्टिफिशियल पर्सन बन जाएगी तो केस मेरे ऊपर नहीं होगा, कंपनी के ऊपर होगा। कोई प्रॉपर्टी खरीदेगी तो मेरे नाम पे नहीं खरीदेंगे, कंपनी के नाम पे खरीदेंगे। कोई केस होगा तो उसके ऊपर होगा, मेरे ऊपर नहीं होगा। ठीक है जी, ओके। अगर इसको भी केस करना होगा तो ये अपने नाम से करेगा, ना कि मेरे नाम से करेगा। अगर लोन लेना होगा तो अपने नाम पे लोन, लोन लेगा, ना कि मैं लूँगा। आई बात समझ में? तो आर्टिफिशियल पर्सन होता है बालको, having a separate legal entity, business अलग है, बिजनेसमैन अलग है। उसके बाद परपेचुअल सेसेशन का मतलब क्या होता है? इस कॉन्टिन्यूटी होती है, किसी एक मेंबर के मरने से बिजनेस बंद नहीं होगा, बिजनेस चलता रहेगा। And common seal, sir common seal मतलब कंपनी की जो स्टैंप होती है उसको बोलते हैं common seal. It is the official signature of the company, company के वो ऑफिशियल सिग्नेचर होते हैं गाइस। ठीक है, जैसे जो ओनर्स होते हैं बालको कंपनी के, उन्हें क्या बोलते हैं? उन्हें बोलते हैं बालको शेयर होल्डर्स, क्योंकि ये कंपनी के शेयर्स खरीदते हैं। तो जो भी इंसान कंपनी के शेयर खरीदेंगे उसे बोलेंगे शेयर होल्डर्स। ठीक है, चलो फीचर्स पर बढ़ते हैं बालको। पहला क्या है? आर्टिफिशियल पर्सन। मैंने बताया कि कंपनी को जानबूझ के एक आर्टिफिशियल पर्सन बनाया जाता है जिसके कोई, जिसकी कोई बॉडी नहीं होती, सोल नहीं होती, ना ही इसकी कंसाइंस होता है, ना ही ये सांस ले सकता है, ना ही ये खा सकता है, ना ही दौड़ सकता है, ना ही चल सकता है, लेकिन एक नेचुरल पर्सन की तरह ये प्रॉपर्टी खरीद सकता है, लोन ले, ले सकता है, है ना जी, कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है, स्यू और बी स्यूड, केस कर सकता है, उसके ऊपर केस किया जा सकता है। ठीक है, ओके। सेपरेट लीगल एंटिटी मान लो ये हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं क्या कि सर बिजनेस और बिजनेसमैन दोनों अलग-अलग होते हैं, बिजनेस एंड बिजनेसमैन गाइस दोनों अलग-अलग होते हैं, सेपरेट लीगल एंटिटी है। नेक्स्ट में बालको फॉर्मेशन, तो जॉइंट स्टॉक कंपनी की गाइस जो फॉर्मेशन होती है बहुत ही एक्सपेंसिव, बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड, बहुत ही लीगल प्रोसेस के साथ होती है गाइस। ठीक है जी, ओके। तो there are several legal, legal requirements बालको, it's very complicated expensive process बालको, बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स चाहिए हम लोगों को, है ना, ओके।
आगे बढ़ते हैं। परपेचुअल सक्सेशन, तो मतलब बेसिकली कॉन्टिन्यूटी होगी बालको, किसी एक मेंबर के मरने से, डेथ, रिटायरमेंट, इंसैनिटी, इंसॉल्वेंसी से बिजनेस बंद नहीं होता। बाकी के मेंबर्स जो होते हैं, बाकी के शेयर होल्डर्स जो होते हैं, बाकी के डायरेक्टर्स जो होते हैं, वो इस बिजनेस को चलाते हैं। कंट्रोल जो है बालको देखो दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगा। The control is divided into the two parts बालको। एक होता है ओनरशिप, दूसरी होती है गाइस मैनेजमेंट। अब जो ओनरशिप होगी बालको वो होगी किसके पास? शेयर होल्डर्स के पास। और जो बालको मैनेजमेंट होगा वो किसके पास होगा बालको? वो होगा हमारा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के पास। ठीक है। अब सर ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स कौन होते हैं? देखो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स भी शेयर होल्डर्स ही होते हैं, बस ये लोग क्वालिफिकेशन शेयर्स मतलब एक अच्छे अच्छा अमाउंट ऑफ शेयर खरीदते हैं, ज्यादा शेयर्स खरीदते हैं और साथ में इलेक्शन जीतते हैं, तो एक शेयर होल्डर डायरेक्टर बन जाता है। ठीक है, चलिए लाइबिलिटी बालको देखो सारे पार्टनर्स की लाइबिलिटी जो होगी बालको वो लिमिटेड होगी गाइस, कितनी होगी? लिमिटेड होगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन कॉमन सील, मतलब official stamp of the company. Company के बालको ऑफिशियल स्टैंप जो है, कॉमन सील जो है गाइस, ये देखने को मिलती है। Next one risk bearing. Risk bearing का मतलब क्या है? रिस्क जो है बालको वो डिवाइड हो जाता है सारे पार्टनर्स के बीच में, जितने भी मेंबर्स हैं, जितने भी शेयर होल्डर्स हैं, उनके बीच में बालको रिस्क जो है वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। Next one transfer of shares. अगर आप चाहते हैं कि यार मुझे कंपनी अच्छी नहीं लग रही, मुझे प्रॉफिट अच्छा नहीं लग रहा, समझ में नहीं आ रहा कंपनी, तो आप जाके शेयर मार्केट में इनके शेयर्स को बेच भी सकते हैं, अपने शेयर्स को ट्रांसफर कर सकते हैं किसी और को। मेरिट्स पे आते हैं, को फायदा क्या क्या है? लिमिटेड लाइबिलिटी है, सारे मेंबर्स की लाइबिलिटी, सारे शेयर होल्डर्स की लाइबिलिटी जो है वो लिमिटेड है, मतलब पर्सनल प्रॉपर्टी दाव पर नहीं लगी हुई। उसके बाद ट्रांसफर ऑफ इंटरेस्ट बाल को, तो भैया मैं अपने इंटरेस्ट को बेचना चाहूं, अपने शेयर्स को बेचना चाहूं तो बेच सकता हूं। परपेचुअल एग्जिस्टेंस बाल को, किसी एक मेंबर के मरने से बिजनेस बंद नहीं होगा, बिजनेस चलता रहेगा। Next one scope for expansion. अगर आपको बिजनेस खोलना है, बड़े लेवल पर बिजनेस खोलना है, तो joint stock company will provide the lots of scope, because यहाँ पर पैसे की कमी नहीं है, यहाँ पर लोगों की कमी नहीं है, यहाँ पर प्रोफेशनल्स की कमी नहीं है गाइस। ठीक है, कोई लिमिट भी नहीं है। चलिए प्रोफेशनल मैनेजमेंट गाइस, इनके पास जॉइंट स्टॉक कंपनी वालों का पैसा बहुत होता है, तो they can hire the professionals for doing their management. Demerits पे आते हैं बल्कि पहला डीमेरिट है कॉम्प्लेक्सिटी इन द फॉर्मेशन, ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। टाइम टेकिंग है, एक्सपेंसिव है, बहुत सारी लीगल फॉर्मेलिटीज, बहुत सारा डॉक्यूमेंटेशन होता है, इसीलिए क्या है guys, it is very complex in the formation. Lack of secrecy, sir इनको अपने अकाउंट्स को पब्लिश करना पड़ता है, time to time they have to publish their accounts in the newspaper, they have to upload their accounts on the website so that the public can see their the progress and the affairs. Impersonal work environment guys, मतलब सर कि मेहनत कोई और खा, कर रहा है, रेबड़ी कोई और खा रहा है, है जी। There is a difference between the efforts and the rewards.
है ना गाइस। तो एफर्ट्स और रिवॉर्ड्स में क्या है गाइस, डिफरेंस है। आई बात समझ में? नो डायरेक्ट रिलेशनशिप, एफर्ट्स कोई और कर रहा है, रिवॉर्ड्स किसी और के पास जा रहे हैं, तो इसीलिए बाल को इम्पर्सनल वर्क एनवायरनमेंट हो गया। न्यूमरस रेगुलेशन गाइस, उनको बहुत सारे rules and regulation, large number of legal formalities उनको फॉलो करनी पड़ती है guys. Next one is delay in decision making, इनके डिसीजन मेकिंग में भी आज बहुत ज्यादा डिले होता है गाइस देखने को, क्योंकि अब कोई भी डिसीजन होगा तो एनुअल जनरल मीटिंग का वेट करना पड़ेगा, डायरेक्टर्स का वेट करना पड़ेगा, वो जनरल मीटिंग लगाएँगे उसके बाद ही जाके डिसीजन लिए जाएँगे। ऑलिगार्चिक मैनेजमेंट बाल को मतलब इसको बोल सकते हैं तानाशाही काइंड ऑफ, और, uh, management by few, rule by few, उसको बोलते हैं ऑलिगार्चिक मैनेजमेंट गाइस, ठीक है। कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, आपस में लड़ाइयां बहुत होती हैं और डायरेक्टर्स, कुछ डायरेक्टर्स कह रहे हैं ऐसे करो, कुछ डायरेक्टर्स कह रहे हैं गाइस वैसे करो, तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट देखने को बहुत मिलता है गाइस, ठीक है, ओके, ठीक है भैया। तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट बाल को देखने को बहुत मिलता है, लड़ाइयां झगड़े आपस में, कई बार डिस्प्यूट्स क्रिएट हो जाते हैं गाइस, ठीक है, ओके। तो बाल को अब आते हैं guys types of cooperative, sorry types of joint stock company बालको। तो जॉइंट स्टॉक कंपनी जो होती है बालको वो दो तरीके की होती है, एक होती है पब्लिक कंपनी, एक होती है प्राइवेट कंपनी। अब सर ये प्राइवेट कंपनी क्या होती है? देखो प्राइवेट कंपनी जैसे कि नाम से पता लग रहा है प्राइवेट कंपनी, यहां पर गाइस प्राइवेट लोगों का पैसा लगा होता है, कुछ सिलेक्टेड लोगों का पैसा लगा हुआ होता है, सब सिलेक्टेड इंडिविजुअल्स, प्राइवेट इंडिविजुअल्स, है ना। और अगर पब्लिक कंपनी की बात करें तो इस पब्लिक कंपनी के अंदर the, the money is invested by the public, the general public, ठीक है। तो यही इसका बेसिक कंसेप्ट है बालको, बेसिक रीजन है इस नाम के पीछे, ठीक है। देखो नाम के एंड में नेम लिखा है, नेम, नेम के एंड में क्या आएगा बालको, यहां पर लिखा होता है पीवीटी लिमिटेड और यहां पर सिर्फ लिमिटेड लिखा हुआ होता है। आपने कई जगह देखा होगा बालको सिर्फ लिमिटेड लिखा हुआ देखा होगा, कई जगह पीवीटी लिमिटेड लिखा हुआ देखा होगा। तो अगर पीवीटी लिमिटेड लिखा है तो इट्स प्राइवेट लिमिटेड, और सिर्फ लिमिटेड लिखा है तो बालको it's, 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 uh, public company, ठीक है। Number of members sir minimum दो, मैक्सिमम दोस्तों यहां पर मिनिमम सात, maximum no limit. Number of directors बालको मिनिमम टू, मिनिमम यहां पर थ्री। पेड अप कैपिटल बालको one lakh, five lakh. Invitation to public, private company and public company guys, ठीक है। तो देखो यहाँ पर प्राइवेट कंपनी है तो प्राइवेट कंपनी प्राइवेट लोगों से पैसा लगेगी लेगी, और पब्लिक कंपनी का इस जनरल पब्लिक से पैसा लेगी। नेक्स्ट पॉइंट है बालको transfer of shares, no freedom of transfer of shares. यहाँ पर शेयर्स बेचने की फ्रीडम नहीं होती है, जबकि पब्लिक कंपनी के पास फ्रीडम होती है, स्टॉक मार्केट में जाके वो अपने शेयर्स को बालको बेच सकते हैं। इंडेक्स ऑफ मेंबर्स बालको कंपलसरी नहीं होता, जैसे आप लोग बालको इंडेक्स अपने चैप्टर्स का बनाते हैं वैसे ही मेंबर्स का इंडेक्स बनाया जा सकता है। तो इंडेक्स ऑफ मेंबर्स बालको यहाँ पर जरूरी नहीं है, जबकि यहाँ पर बालको इंडेक्स ऑफ मेंबर्स जरूरी होता है गाइस, ठीक है। कमेंसमेंट ऑफ बिजनेस, बिजनेस बालको जो कब स्टार्ट होगा, तो प्राइवेट कंपनी अपना बिजनेस जो है गाइस सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन के बाद जो है private company can start its business, अपना बिजनेस शुरू कर सकती है, ठीक है जी, ओके। पब्लिक कंपनी को बालको certificate of commencement of business चाहिए होता है to start the business guys, ठीक है, डन है, ओके।
चलिए जी, तो बालको अब देखा जाए तो यहाँ पर एक फॉर्म और है, that is one person company OPC. इसके बारे में भी जान लेते हैं गाइस। देखो वन पर्सन कंपनी क्या होता है, देखो यार वन पर्सन कंपनी नाम से पता लग रहा है सर, जहाँ पर एक ही बंदा होगा जो बिजनेस को स्टार्ट करेगा, है सर। तो ये तो सोल प्रोप्राइटरशिप हुआ ना, नहीं है ये सोल प्रोप्राइटरशिप ही, लेकिन जब सोल प्रोप्राइटरशिप तेज चल जाए और वो सोल प्रोप्राइटरशिप को सोल प्रोप्राइटर की तरह ना कंपनी की तरह चलाना चाहे, कंपनी के रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो करना चाहे, कंपनी के डॉक्यूमेंटेशन, कंपनी की जॉइंट स्टॉक कंपनी के फायदे लेना चाहे, तो वो ऐसा कर सकता है गाइस, ठीक है जी। A person, a one person company refers to a company which has only one person as a member and which works on the principle of an ordinary company, ठीक है। फीचर्स पे आते हैं बालको, प्राइवेट कंपनी की तरह ये बालको ये एक्ट करेगा, बिल्कुल वन पर्सन कंपनी जो है बालको प्राइवेट कंपनी की तरह आती है, सिंगल मेंबर होता है, नॉमिनी होते हैं गाइस, कुछ लोग यहाँ पर नॉमिनी रखे जाते हैं क्योंकि अगर वो मेंबर गया तो फिर बाकी का क्या होगा, वो नॉमिनी डिसाइड करेंगे। अगर वो चाहे तो बिजनेस को चला सकते हैं, चाहे तो बिजनेस को बंद कर सकते हैं गाइस। यहाँ पर परपेचुअल सेसेशन नहीं होता, यहाँ पर बालको कॉन्टिन्यूटी नहीं होती है, क्योंकि एक बंदा मर गया तो बिजनेस को या तो बंद करना पड़ेगा, नॉमिनी चाहे तो चला सकते हैं, नहीं चाहे तो भैया बंद करना पड़ेगा, है ना। मिनिमम वन डायरेक्टर बाल को एक ही डायरेक्टर होता है, मैक्सिमम बाल को पंद्रह डायरेक्टर्स यहाँ पर हो सकते हैं। और no minimum paid up capital, यहाँ पर कोई मिनिमम पेड अप कैपिटल नहीं होती है, जैसे कि एक लाख वहां थी, पांच लाख वहां थी, यहाँ पर कोई ऐसा कुछ नहीं है। इनको स्पेशल प्रिविलेजेस मिले हुए हैं गाइस कुछ, है ना, वन पर्सन कंपनी को। ओके ओके ओके, तो बालको यहाँ पर हमारा जो चैप्टर है वो खत्म होता है। बहुत ही शानदार तरीके से मुझे लगता है कि हमने हर एक पॉइंट को कवर किया, और जो आपको होमवर्क कमेंट वाले होमवर्क दिए गए हैं वो कमेंट में जरूर देखिएगा बालको, करिएगा उसको, है ना। तो आज बालको हमने वन शॉट में पूरा चैप्टर खत्म कर दिया, पांचों के पांचों फॉर्म्स गाइस हम लोग खत्म कर चुके हैं, ठीक है। Okay, so thank you so much बालको, मिलते हैं फिर आप लोगों से नेक्स्ट लेक्चर के वन शॉट के अंदर। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, घर वालों का ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए, पढ़ाते रहिए, अपने ज्ञान को बढ़ाते रहिए और हमारी क्लासेस में गाइस आते रहिए। Till then bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत बालको, लव यू ऑल।